राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद के केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान के रेडियो प्रभाग द्वारा प्रस्तुत है ये कार्यक्रम मौलाना अबुल कलाम आज़ाद।
1909 की बात है। अंग्रेज़ सरकार इस प्रयास में थी कि भारतीयों में फूट डाली जाए। इसीलिए सरकार द्वारा बंगाल विभाजन या बंग भंग का प्रस्ताव रखा गया। इसका आशय मुसलमानों को खुश करना था। बंगाल में अनेक क्रांतिकारियों ने मिलकर इस प्रस्ताव का विरोध किया। उनमें से एक थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद।
अंग्रेज़ों की इस चाल को हम कामयाब नहीं होने देंगे।
हाँ, कलकत्ता तो जैसे क्रांतिकारियों का केंद्र बन गया है।
आखिर यहाँ का हर देशवासी क्रांतिकारी जो बनता जा रहा है।
बिल्कुल। अरे अरे देखो श्याम सुंदर चक्रवर्ती जी इधर ही आ रहे हैं।
अरे हाँ भाई हाँ लेकिन उनके साथ पता नहीं ये दूसरा व्यक्ति कौन है?
साथियों साथियों।
अरे अरे सुनो सुनो चक्रवर्ती बाबू कुछ कहना चाह रहे हैं।
साथियों देखो मेरे साथ जो ये नौजवान आए हैं ये हमारे दल में शामिल होना चाहते हैं। वैसे ये लेखक और पत्रकार हैं। नाम है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद।
मगर हैं तो मुसलमान। हाँ और हमारे क्रांतिकारी साथी तो हिंदू हैं।
बिल्कुल।
वो तो आप ही कुछ बोलिए ना मौलाना साहब बोलिए।
दोस्तों हाँ, हाँ। दोस्तों ये ठीक है कि मैं मुसलमान हूँ मगर मैं ये देख रहा हूँ कि अंग्रेज़ सरकार हिंदू और मुसलमानों में फूट डालने की कोशिश कर रही है। यदि हम एक नहीं होंगे तो अंग्रेज़ों का उत्साह और बढ़ेगा।
लेकिन मौलाना अबुल साहब पहले हमें अपना परिचय तो दीजिए।
हाँ, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, दोस्तों कई साल पूर्व मेरे माता पिता मक्का की तीर्थ यात्रा पर गए थे लेकिन वो कई साल तक नहीं लौटे। वहीं 1888 में मेरा जन्म हुआ। मेरी आरंभिक शिक्षा भी मक्का में ही हुई। भारत में तो हम कुछ साल पहले ही आए हैं।
लेकिन आप हमारी क्रांति में किस प्रकार साथ देंगे?
हाँ, हाँ, हाँ,
दोस्तों मैं पत्रकार हूँ। चाहता हूँ इसी माध्यम से लोगों में एकता बनाए रखते हुए क्रांति की शुरुआत करूँ।
ठीक है ठीक है ठीक है बिल्कुल ठीक है बिल्कुल ठीक है।
और इसी विचारधारा के साथ उन्होंने 1912 में उर्दू साप्ताहिक अल हिलाल का प्रकाशन शुरू किया। अंग्रेज़ सरकार की इस पर कड़ी नज़र थी। इसीलिए प्रेस अधिनियम के अंतर्गत दूसरे ही वर्ष इसे बंद कर देना पड़ा। फिर उसके एक वर्ष बाद यानी 1915 में उसी शान और गरज के साथ मौलाना आज़ाद ने अल बिलाग निकाला। लेकिन
अरे सुना।
हाँ भाई कहते हैं मौलाना आज़ाद को बंगाल की सीमा से बाहर निकल जाने का आदेश मिला है।
हाँ, हाँ। और वो भी एक सप्ताह के भीतर।
बिल्कुल।
अपने पिछले लेख में ही तो उन्होंने लिखा था कि गुलामी बहुत बड़ी लानत है।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल हाँ।
अरे भाई आग बरसाने वाले मौलाना आज़ाद जैसे पत्रकार को हाँ। अंग्रेज़ भला आज़ाद रहने देंगे?
हाँ, बिल्कुल, ये कैसे हो सकता है?
इस प्रकार मार्च 1916 में मौलाना आज़ाद बंगाल से निकलकर रांची पहुँचे। लेकिन कुछ ही महीने बाद उन्हें रांची में ही नजरबंद कर दिया गया। इस नजरबंदी से रिहा होते ही 1920 में वे महात्मा गांधी से मिले। हंसते हंसते जेल जाना तो ऐसे हो गया जैसे वो भी उनका दफ्तर हो। ऐसी ही एक गिरफ्तारी असहयोग आंदोलन के सिलसिले में 1921 में हुई।
इंकलाब!
जिंदाबाद!
इंकलाब!
जिंदाबाद!
इंकलाब!
जिंदाबाद!
इंकलाब!
जिंदाबाद! साथियों साथियों अब अंग्रेज़ ज़्यादा दिन नहीं टिक सकते। हमारा बस चले तो हम आज ही उन्हें भागने पर मजबूर कर दें।
परंतु मौलाना आज़ाद ने तो गिरफ़्तार होते समय हमें शांति से रहने को कहा था।
इसीलिए तो सारा कलकत्ता गुस्से से भरा है मगर शांत है वरना
मगर इस समय तुम्हें इतना गुस्सा क्यों?
हाँ बोलो।
मैं कोर्ट से आ रहा हूँ। आज वहाँ मौलाना आज़ाद के मुकदमे की सुनवाई हुई थी।
अच्छा।
हाँ हाँ मैंने भी सुना था।
फिर मौलाना ने क्या किया?
उन्होंने वही किया जो एक सच्चे सत्याग्रही देशभक्त को करना चाहिए।
यानी?
मतलब? मौलाना ने कोर्ट में आने से मना कर दिया मगर कार्यवाही फिर भी हुई। हाँ? फिर भी हुई?
अच्छा वो कैसे?
उन्होंने अपना बयान लिखकर कोर्ट में भेजा था। उसकी कुछ बातें तो अब भी मुझे याद हैं।
अच्छा क्या कहा था?
उन्होंने कहा था श्रीमान मजिस्ट्रेट मैं न्यायालय
श्रीमान मजिस्ट्रेट मैं न्यायालय का अधिक समय नहीं लूँगा। हम दोनों अपनी अपनी भूमिका निभा रहे हैं। हमारे हिस्से में अभियुक्तों का कटघरा और आपके हिस्से में मजिस्ट्रेट की कुर्सी। हमें जल्दी जल्दी यहाँ आने दो और तुम भी जल्दी जल्दी फैसले लिखते रहो।
जल्दी यहाँ आने दो और तुम भी जल्दी जल्दी फैसले लिखते रहो।
वाह वाह किसी सत्याग्रही का इससे अधिक सच्चा और स्पष्ट बयान और क्या होगा?
मगर इसके बावजूद मौलाना आज़ाद को एक वर्ष के कठोर कारावास का दंड सुनाया गया।
अन्याय है अन्याय है और अन्याय
जेल से रिहाई के बाद मौलाना ने देखा एकता भंग हो चुकी है। बड़े बड़े नेता चिंतित हैं। तभी सितंबर 1923 में दिल्ली में कांग्रेस का एक विशेष अधिवेशन हुआ। पुराने और अनुभवी नेताओं को छोड़कर मौलाना आज़ाद को इसका अध्यक्ष बनाया गया। इस समय उनकी उम्र थी मात्र 35 वर्ष।
इसके बाद 1940 में भी उन्हें राष्ट्रीय महासभा का अध्यक्ष बनाया गया। अंतरिम सरकार में मौलाना आजाद शिक्षा मंत्री बने और जब भारत गणराज्य बना तब भी वे शिक्षा मंत्री बनाए गए। मौलाना आजाद ने हमेशा राष्ट्रीय एकता की मशाल जलाए रखी और इसी भावना के साथ वे 22 फरवरी 1958 को हमेशा हमेशा के लिए विदा हो गए।
मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, अभी आप सुन रहे थे ये कार्यक्रम। आलेख भगवान दास वधवा, विषय संयोजन स्वर्णा गुप्ता, कलाकार सुचित्रा गुप्ता, जैमिनी कुमार वीरेंद्र, अभय भार्गव, दिनेश वर्मा, राजेश आहूजा, राकेश शर्मा और बी आर एल सक्सेना। ध्वन्यांकन दीपक पांडे, निर्माण एवं प्रस्तुति वंदना निगम तथा परियोजना निर्देशन डॉक्टर एल जी सुमित्रा।